सोलन के स्लोग्रा में शेब मंदिर में दाउसी एंबुलेंस रोड का सोलन के बिधायक करनल धनी राम शांडिल ने उद्गाटन कर दिया है ये उद्गाटन इतनी जल्दी में हुआ कि भास्पा कारेकरता इस बात से बेखवर नजर आय और सुत्रों की माने तो भास्पा के कारेकरता इस सड़का विधिवत उद्गाटन दिसंबर में करने जा रहे थे और उद्गाटन के लिए भास्पा नेताओं से शमय लेने का प् कोरल कोड ओफ कंडक्ट लगा दिया था जिसके चलते वह उद्गाटन नहीं कर पाए लेकिन अब विकास में वह किसी भी तरह का विरोध नहीं सहेंगे और अगर विरोध होगा तो उसका उचित जवाब दिया जाएगा उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस का दूसरा नाम विकास है और विकास पूर कोई राजरती नहीं करने दी जाएगी उन्होंने कहा कि जिस रोड का उन्होंने उद्गाटन किया है उसको उन्होंने मंत्री होते हुए 62 लाख रुपे दिये थे इसलिए वहीं इस सड़क का उद्गाटन भी कर रहे हैं जब इस बारे में भासपा सोलन मंडल के अधेक्शोय रविंदर परिहार्स पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें इस उद्गाटन के बारे में कोई जानकारी नहीं है और अगर इस तरह का उद्गाटन हुआ है तो ये वेहत गलत हुआ है क्योंकि जिसकी सत्ता में कोई भी कारे पूर्ण होता है वही सत्ता का रूर्ड पार्टी का प्रत्निती उस विकास कारे का उद्गाटन करता है इसलिए कॉंग्रेस त्वारा शुरू की गई ये परंपरा बिल्कुल गलत है जिसका भासपा कड़ी शब्दों में भी रोध करती है वो कभी भी नहीं रोकेगा क्योंकि विकास सच मुझ में कॉंग्रेस का दूसरा नाम ही विकास है हम ज्यादा बादे नहीं करते हम ज्यादा डोडनी बजाते परंतु जो काम बोलते हैं वो करने की पूरी शम्ता रखते है और अभी भी करेंगे कोई काम रुकेगा नहीं कार मिने का लगातार इन लोगों ने वो लगा दिया मुडल कोड़ ऑफ कंड़क्ट एज रिजल्ट विकास में बहुत से काम रुके हैं हमारे मेरे तो पब्लिक की बाकादे इतनी निमानती बचारे तो रो रहे थे बच्चे के साहब हमारा कोई करता ही निये कुछ भी काम मैं करने में आओंगा करेंगे क्यों नी करेंगे ऐसा कोई उसमें वह रही तो यह था कि जो लगनी चाहिए चीज लगनी चाहिए विकास का काम तो विकास का पहिया तो चलता ही रहेगा हम विकास की करना चाहते हैं हम किसी परकार की जाद नीती मुझे अच्छी नहीं लगती क मुझे ऐसा महसूत लगता है कि विकास में रादनीती कम होनी चाहिए और काम जाद होना चाहिए